UPSC की तैयारी के लिए जितनी कोचिंग की आवश्यकता पड़ती है, उतनी ही ज़रूरत सेल्फ स्टडी की भी होती है। केवल कोचिंग का पढ़ाया हमें याद रहे और हमारे अच्छे अंक आ जाएं, अगर हम इस उम्मीद में हैं तो हम गलत सोच रहे हैं। हमें माना जाता है कि उसको रिवाइज करने की बहुत ज़रूरत है। हमें यह भी ज़रूरत है कि हम हर विषय का गहन अध्ययन करें। आप इन सभी से कैसे अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं, चलिए बताते हैं आपको आज की इस वीडियो में। नमस्कार, मैं कृतिका आप सभी का स्वागत करती हूँ prabhat exam के यूट्यूब चैनल पर। यह एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको मिलती है सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियां, जो आपको किसी भी एग्जाम में सफल होने में मदद कर सकती है। अगर आप हमारे YouTube चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और हमारी वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की। आज आपको आईएएस अफसर आयुषी जैन की कहानी बताएंगे, जिन्होंने कोचिंग और सेल्फ स्टडी का बेहतर संतुलन बनाकर UPSC का सफर पूरा कर लिया। उन्हें सिविल सेवा में तीसरी प्रयास में सफलता मिली। शुरुआती दो प्रयासों में अब उन्हें असफलता का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और लगातार मेहनत करते रही। उनका मानना है कि भले ही और कुछ नहीं करे या ना करे, लेकिन इस परीक्षा में सफलता प्राप्त करने के लिए आपको कड़ी मेहनत और सेल्फ स्टडी की जरूरत पड़ती है। आयुषी जैन मूल रूप से मध्य प्रदेश के विदिशा जिले की रहने वाली है। उनके हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में 90% से ज़्यादा नंबर आए थे, जिसके बाद उन्होंने भोपाल के कॉलेज से इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल की। उनकी इंजीनियरिंग के बाद एक कंपनी में नौकरी लग गई। दो साल बाद तक नौकरी करने के बाद उसके बाद आईएएस की तैयारी करने के लिए उन्होंने नौकरी छोड़ने का फैसला लिया। आयुषी का मानना है कि कोचिंग का फैसला हर किसी का अपना होता है, लेकिन अगर आप कोचिंग करते भी हैं तब भी आपको इस सेल्फ स्टडी करनी होगी। इस परीक्षा में पास होने के लिए सेल्फ स्टडी सबसे अहम बात होती है। दोस्तों, ऐसी कहती हैं कि कोचिंग और सेल्फ स्टडीज़ के बीच में आपको संतुलन बनाना होगा और खुद की इनोवेशंस के जरिए रणनीति बनाकर तैयार करनी होगी। उनके मुताबिक हर बार आप बेहतर तैयारी करेंगे। आप सभी ये तो जान ही गए होंगे कि हमें किस तरह सेल्फ स्टडी और कोचिंग में संतुलन बनाने की आवश्यकता है। आप सबसे पहले अपनी क्षमताओं के अनुसार कोचिंग का फैसला करें और उसके बाद अपनी रणनीति बनाकर UPSC की तैयारी शुरू कर दें। लिमिटेड किताबों के साथ आप कड़ी मेहनत करें और उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा रिविजन्स करें। अगर आप अपनी तैयारी का समय समय पर एनालिसिस करते रहेंगे तो आपको अपनी कमजोरियों का पता चलता रहेगा। इससे आप हर प्रयास में बेहतर कर सकते हैं। अगर आप भी आईएएस की परीक्षा कर रहे हैं तो prabhat prakashan लेकर आया है आपके लिए कुछ चुनिंदा किताबें, जिन्हें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर आप इन सभी किताबों को मंगवाना चाहते हैं तो आप इन अमेजोन या फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर सकते हैं या स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके भी आप इनको मंगवा सकते हैं। आशा करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए बने रहिए prabhat prakashan के साथ। नमस्कार।
UPSC की प्रीलिम्स परीक्षा में गारंटीड सक्सेस के लिए भारत का प्रसिद्ध पब्लिशर prabhat prakashan आपके लिए लाया है UPSC 26 वर्षों के topic wise solved papers. IAS doctor Manish Ranjan की इस बुक में है एक्सप्लेन्ड आंसर्स और ट्रेंड एनालिसिस। इसके साथ ही जरूर पढ़ें UPSC CSAT, जिसमें है पेपर 2 के 2011 से 2020 के सॉल्व्ड पेपर्स। ये दोनों बुक्स इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। आज ही ऑर्डर करें ऑनलाइन अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से और क्रैक करें UPSC exam.